Good morning all of you, आपका WELCOME है आपके अपनी Triple Om Academy की यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं आर्मी जीडी ARO भर्ती परीक्षा का Practice set। जो इससे पहले वीडियो आपको हमने प्रोवाइड कराई थी उसमें हमने आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी कराया था जो GK और GS का था। आज की वीडियो में हम आपको लिए लेके आए हैं सेक्शन सी और सेक्शन डी जो हमारा गणित और रीजनिंग को कवर करता है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है क्योंकि जो बच्चे आर्मी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए अपना कोई भी Practice set हो लगाना बहुत ही यूजफुल हो जाता है। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को बीच में स्किप ना करना। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए चलते हैं अपने क्वेश्चनों की तरफ। देखो हम आपको सेक्शन सी से स्टार्ट कराएँगे जो कि हमारा मैथ का होता है। उसमें आपको 31 क्वेश्चन क्या दे रखा है, जैसा कि आपको स्क्रीन में क्लियर होगा। ये रहा 31 क्वेश्चन। देखो ये क्या दे रखा है, अंडर रूट के अंदर फिर अंडर रूट है, फिर अंडर रूट है और उसके अंदर भी वैल्यू है, तो वो सॉल्व करना है। तो सबसे पहले देखो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है। सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो इसका क्या आएगा, 11 आएगा। जब 11 को हम 70 से में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, 81 आएगा। 81 का क्या होता है, 9 होता है। 9 को जब 91 में जोड़ेंगे तो हमारा कितना आएगा, 100। 100 अंडर रूट के अंदर कितनी वैल्यू होती है उसकी, 10। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ, डी हुआ। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, देखो क्वेश्चन नंबर 32। मान लीजिए ए की वैल्यू दे रखी है ये ग्यारह बटे तेरह और बी की वैल्यू क्या दे रखी है तेरह बटे चौदह और सी की वैल्यू क्या दे रखी है पंद्रह बटे सत्रह। तीन भिन्न है, इनमें से कौन सा सत्य है। तो देखो इसको करने का पैटर्न क्या है, इसको क्या करेंगे, इसे डिवाइड कर लेंगे, तेरह को ग्यारह से, फिर चौदह को तेरह से और फिर सत्रह को पंद्रह से। फिर उसका क्या है, हम ऑर्डर देखेंगे कि कौन सा हमारा सही ऑर्डर है। तो जो हम सॉल्व करके जो इसका करेक्ट आंसर आएगा, जब हम इसको सॉल्व करेंगे डिवाइड के बाद, तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ए। तो ए क्या हुआ इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, देखो क्वेश्चन नंबर 33, यदि ए, ए क्या दे रखा है माइनस के तीन बटे चार और बी क्या दे रखा है पाँच बटे छः है, तो नींद में से कौन सा ए बी के बीच में स्थित है। इसका करने का तरीका क्या है, जो हम पहले बी इसको जो ए का वैल्यू दे रखी है चार को तीन से डिवाइड करेंगे और छह को पाँच से, फिर डिवाइड करने के बाद में देखेंगे कि इनके बीच में कौन सी वैल्यू आ रही है या नहीं आ रही है। तो पूछा क्या क्वेश्चन में, नहीं है, तो जो इसका करेक्ट आंसर है सॉल्व करके आएगा वो है बी। चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा, क्वेश्चन नंबर 34, छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या के विभिन्न अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्या है। तो देखो पहले छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या लिखनी है, क्या होगी, नाइन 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 को सिक्स बार लिखेंगे, फिर उसके बाद में क्या पूछे उसके अभाज्य गुणनखंड, फिर उसको ऐसे कट करते जाएँगे। उसको कट करने के बाद वो कितने आएँगे हमारे, फाइव आएँगे। ठीक है, सॉल्व कर लेना, आंसर फाइव ही आएगा। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, एक बैठक में सदस्यों में से चार बटे 25 महिलाएं थीं, यह सदस्यों का कितना प्रतिशत था? तो कैसे निकालेंगे इसको, चार बटे पच्चीस को परसेंट पूछा, बस हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, पच्चीस चौके सौ, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे चार चौक सोलह, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए। तो ए क्या हुआ इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, यदि रुपये आठ सौ पर तीन वर्षों एवं रुपये छह सौ पर दो वर्षों में प्राप्त साधारण ब्याज संयुक्त रूप से एक सौ अस्सी हो तो ब्याज की दर क्या होगी? तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, फाइव परसेंट। तो ए क्या हुआ इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, देखो ये दे रखा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यदि एक कामगार के रूप में बी को दोगुना, क्या दे रखा है, ए एक कामगार के रूप में बी को दोगुना अच्छा कार्यकुशल है तथा एक साथ मिलकर वे किसी कार्य को 18 दिन में पूरा कर लेते हैं, तो बी उसी कार्य को अकेले कितने दिन में पूरा कर सकेगा? तो आई ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका जो सॉल्व करेंगे इसको, तो इसका आंसर क्या आएगा हमारा, क्या आएगा आंसर जब इसको सॉल्व करेंगे, इसका ऑप्शन आएगा करेक्ट बी फिफ्टी फोर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, देखो त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ में यदि ए बी बराबर दे रखा है ई एफ, बी सी बराबर दे रखा है डी ई और सी ए बराबर एफ डी दे रखा है, तो इसका आंसर क्या आएगा जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा हमारा बी। तो क्या हुआ इसका करेक्ट आंसर बी। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है हमारा, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, हजार। तो ए क्या हुआ इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, एक कार एक घंटे में पैंसठ किलोमीटर चलती है तो पाँच घंटे में कितने किलोमीटर चलेगी, एक घंटे में पैंसठ है तो पाँच से क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करने के बाद में कितना आ जाएगा इसका आंसर डी, तीन सौ पच्चीस। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ डी। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या दे रखा है, जैसे कि आपको स्क्रीन में क्लियर होगा, क्या दे रखा है इसका चार सौ पिछहत्तर प्लस में नौ सौ पचास का चौंसठ परसेंट बराबर है नौ सौ प्लस ए के, तो ए के स्थान पर कौन सी संख्या होगी, जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर आएगा एक सौ तिरासी। तो ए क्या हुआ इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, बयालीस, ये रहा forty two question, three A plus के five two B upon three, sorry मैंने क्या बोल दिया, ये देखो फोर्टी टू क्वेश्चन क्या दे रखा है, थ्री ए अपॉन में फाइव प्लस में टू बी अपॉन थ्री, ये ब्रैकेट में, फिर उसके बाद में three A upon five minus के टू बी अपॉन थ्री। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या, देखो ये इसको ए मानो इसको बी मानो, तो ये क्या हुआ ए प्लस के बी, और ये क्या हुआ, ये ए है ये बी, बी ए बी है, तो ए माइनस के बी, तो ये इस, ये इसका फॉर्मूला होता क्या है, A square minus B square, यही होता है। तो जब इनका स्क्वायर करेंगे तो जो सॉल्व करने के बाद में हमारा ये आएगा सी इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 43, एक वर्ग का क्षेत्रफल नाइन एक्स स्क्वायर प्लस के चौबीस एक्स वाई प्लस के सोलह वाई स्क्वायर है, इसकी भुजा डैश होगी। तो इसकी भुजा क्या होगी, देखो ये क्या है हमारा नाइन एक्स स्क्वायर चौबीस एक्स वाई और ये क्या सोलह वाई स्क्वायर। तो देखो जब इसका हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो हमारा यही आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ, डी। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, एक समचतुर्भुज के विकर्ण कितने दे रखे हैं, पाँच और सात सेंटीमीटर, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। जब समचतुर्भुज के विकर्ण दे रखे हैं तो उनका क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, एक बटे में दो गुना में जो विकर्ण दे रखे हैं उनका गुणनफल, तो पाँच और सात इनका गुणनफल ले लेंगे। तो जब सॉल्व करेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो क्या आएगा, बी। कितना आया, बी इसका करेक्ट आंसर है सत्रह पॉइंट पाँच। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, एक चालीस मीटर लंबे और अठारह मीटर चौड़े आयताकार खेत में तीन सौ साल सॉरी तीन सौ साठ मीटर क्यूब जल सिंचाई की जाती है, खेत में जल स्तर की ऊंचाई क्या होगी। जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा जीरो पॉइंट फाइव। तो ए क्या हुआ इसका करेक्ट आंसर। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, अब हमारा रीजनिंग का पोर्शन स्टार्ट होता है। ये आपको पता ही होगा कि पंद्रह क्वेश्चन जी जी के के होते हैं और पंद्रह जी एस के होते हैं, उसके बाद में पंद्रह मैथ के होते हैं और फाइव हमारे किसके होते हैं, रीजनिंग के। तो अब हमारा रीजनिंग का पोर्शन स्टार्ट होता है। रीजनिंग का फर्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, जैसा कि आपको क्लियर होगा, ये रहा हमारा रीजनिंग का फर्स्ट क्वेश्चन। यदि D A M S E L को A D A E D L M S के रूप में कूटबद्ध किया जाता है तो B A L O U R को किस प्रकार कूटबद्ध किया जाएगा। ठीक है, जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा ए। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, वह अक्षर समूह चुने जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह डैश का स्थान ले सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, ए बी ई एम। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि question number forty eight, P plus Q का अर्थ है पी क्यू की बहन है और पी डिवाइड क्यू का अर्थ है पी क्यू की माँ है और पी गुना क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है, तो निम्नलिखित में से किसका अर्थ है कि एडी की चाची, मामी, ताई, फूफी, बुआ, मौसी। तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा जब इसको सॉल्व करेंगे वो क्या आएगा हमारा, इसके ऑप्शन क्या सी करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, निम्न में से असंगत पद का चयन कीजिए। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो क्या है हमारा, डी है एम एन के, इसका क्या है, असंगत पद है। चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, वह विकल्प चुने जिसमें पदों के बीच वही संबंध है जो दिए गए पद युग्म के बीच है। जैसे कि वर्ग क्या है, चार है, तो इनमें से इसके रिलेटेड हमें क्या इससे रिलेटेड चुनना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी। जैसे कि वर्ग में चार भुजाएं होती हैं, अष्टभुज में आठ होती हैं, ठीक है, और बाकी हमारे इनकरेक्ट हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हुआ डी। तो ये थे आपके थर्टी क्वेश्चन किस सॉरी ट्वेंटी क्वेश्चन जो हमारे पंद्रह मैथ के थे और फाइव रीजनिंग के। I hope ये वीडियो आपने पूरी देखी होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।